हेलो दोस्तों, आज हम कान्हा जी का ये ड्रेस लेकर आए हैं जो भी आधा अधूरा है। इस पे हम चोली और घेरा बनाकर कंप्लीट किए हुए हैं। चोली का वीडियो हम अपने चैनल पे डाले हुए हैं और घेरा सिंपल तरीके से यानी इस तरीके से बनाना, इसका भी वीडियो हम अपने चैनल पे डाले हुए हैं। दोनों का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। इतना बना लेने के बाद देखिए हम ये फेदर का ऊन ले लेंगे और इससे फिर हम इसका घेरा बनाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से देखिए इसे हम चोली बना चुके, घेरा बना चुके। अब हम ये ऊन से इसका किनारी लगा रहे हैं। तो किनारी जब भी हम फेदर का ऊन से लगाएंगे तो इसे हम अपनी ओर यानी कि सीधा नहीं, इसे हम उल्टा तरफ से कर लेंगे और उल्टा तरफ से ही हम जोड़ लेंगे ऊन को और उल्टा तरफ से बुनना शुरू करेंगे। देखिए ये इस तरह से हम फंदा लिए और एक दो दो डबल क्रोशिया बीच करते हुए बीच में हम यहाँ पे हुक को डालेंगे और बिल्कुल ढीला ढीला बुनेंगे। इस पे हमें टाइट नहीं बुनना है, एकदम ढीला ढीला बुनना है। तो बुनते हुए हम इसे पूरी गुलाई में कंप्लीट कर लेंगे। आपका ये आउटलाइन कहिए, किनारी कहिए, बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसे बना लेंगे, पूरा कंप्लीट कर लेंगे। देखिए अब ये जब हम उल्टा तरफ से लगाते हैं तो इसका क्या फ़ायदा होता है। अगर आप सीधा तरफ से लगाएंगी तो देखिए ये इस तरह से सामने में यहाँ पे चोटी बनकर सामने में नज़र आएगा, जो देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। और इसे हम अगर उल्टा तरफ से लगाते हैं, उल्टा तरफ से बुनते हैं तो सीधा तरफ से देखिए इस तरह से लगेगा। तो इसमें से दोनों में से जो आपको पसंद है आप यहाँ पे डाल सकती हैं, डालकर बना सकती हैं। तो इसे बनाते हम पूरे गोलाई में कंप्लीट कर लेंगे। पूरे गोलाई में कंप्लीट कर लेने के बाद में हम ये इस तरह का तितली बनाए हुए हैं। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। ये हम अपने नए चैनल पे डाले हुए हैं। तो ये हम बना लेंगे। ये जितने नंबर के आप kanha ji ka poshak बना रही हैं, मान लिया जाए आप छोटे kanha ji ka poshak बना रही हैं, तो फिर आपको यहाँ पे तितली ये छोटा सा बनाना होगा। ये फोर प्लाई के ऊन से बना हुआ है, सॉरी थ्री प्लाई के ऊन से बना हुआ है। तो ये देखिए इसका आकृति बड़ा है और जब हम ये टू प्लाई के ऊन से बनाएंगे तो देखिए इसका आकृति छोटा हो जाएगा। तो इस तरह से आप छोटे kanha ji ka poshak बना रही हैं तो छोटा तितली बना लें आप। यहाँ पे बना लेने के बाद जितना भी यहाँ पे लगेगा तितली, उतना हम उस संख्या में हम बनाकर यहाँ रख लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम घेरा बना लेते हैं और इस तरह से तितली बना लेने के बाद में इस पे जो हम ये मोती डाले हुए हैं, मोती डालकर कंप्लीट कर लेते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए, अब यहाँ पे हम इसे गोलाई में पूरी बनाकर कंप्लीट कर चुके हैं, घेरा हम डाल चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे एक तो हम ये इस तरह का बनाए हुए हैं जो कि अभी आप लोगों से बतलाए हम, और दूसरा आप चाहती हैं अगर तो यहाँ पे हम इस तरह से बनाए हुए हैं। सिर्फ यहाँ पे मोती चेंज हम किए हुए हैं। ये आप अपनी इच्छा पर आप पे डिपेंड करता है, अगर आप चाहती हैं तो मोती यहाँ चेंज कर सकती हैं। तो इस तरह से देखिए हम इतना बनाकर रखे हुए हैं। अब इसे हमें इस ढंग से यहाँ पे सजाना है। ये हम इस ढंग से सजा लेंगे। फिर यहाँ पे एक रखेंगे कुछ दूरी बनाते हुए, देखिए इसे यहाँ पे रखेंगे और इसे पेस्ट करना है हमें, इसे रखते हुए पेस्ट कर देना है। देखिए इस तरह से, या आप इसे अगर कोई और तरीके से भी सजाना चाहती हैं तो सजा सकती हैं। सजाकर आप इसे पेस्ट कर लें। करने के बाद में देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।